Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो उम्मीद कर रहा हूं पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी और लास्ट लेक्चर आप लोगों ने देख लिया होगा। हम लोग चैप्टर नंबर 11 anti-infective agents के बारे में पढ़ रहे थे, जिसमें हमारे दो लेक्चर हो चुके हैं और ये लेक्चर नंबर थर्ड है Antitubercular agents. Tubercular मतलब कि एक तरह से हम कह सकते हैं गांठें टाइप की चीजें होती हैं, हल्की सी गांठ जैसी बन जाती है, उनको, उनका अगेंस्ट, उनको खत्म करने वाले एजेंट्स के नाम क्या है, उनको बोलेंगे हम Antitubercular. जनरली Antitubercular यानी कि हम लोग जो होता है टीबी से रिलेटेड बातें करते हैं और थोड़ा सा समझते हैं इसको डिटेल में। क्या बोल रहा है Antitubercular एजेंट क्या होता है? पहले एंटी से पहले समझे ट्यूबरकुलर क्या चीज है, है ना, तभी तो समझ में आएँगी बातें। हमको यही नहीं पता है कि ट्यूबरकुलर क्या है तो हम रोकेंगे किसको? किसी को रोकने के लिए एंटी मतलब उसका अपोजिट और ट्यूबरकुलर जो कोई बीमारी होगी। तो आओ देखें क्या बीमारी है और समझने की कोशिश करें। ट्यूबरक्लोसिस जिसे हम क्षय रोग भी कहते हैं, है ना, टीबी। जनरली लोग ये जानते हैं कि टीबी फेफड़ों में होती है, है ना, कफ आता है और ये फैल जाती है एक दूसरे से। इतनी बातें जनरल हम लोग जानते होंगे। और जिस इंसान को टीबी होती है लोग उससे थोड़ा दूर भी रहते हैं, बिल्कुल सही बात। लेकिन अगर टीबी आपको फेफड़ों वाली है, यानी कि इसमें कफ आ रहा है, खांसी आ रही है, उस केस में तो ये थोड़ी सी ज्यादा खतरनाक हो जाती है। बट क्या टीबी हमेशा फेफड़ों वाली ही होती है? नहीं। टीबी यानी कि ट्यूबरक्लोसिस हमेशा फेफड़ों में नहीं रहता है, बॉडी के और पार्ट्स में भी हो सकता है। आओ समझते हैं बात को। ट्यूबरक्लोसिस शॉर्ट फॉर्म में हम इसको क्या बोलते हैं? टीबी बोलते हैं। It is an infectious disease. Infectious मतलब जो फैले, जो फैलेगी। फैलने से मतलब क्या है? जैसे कि छींक दिया दूसरे को हो गया, है ना। तो जब एक बीमारी दूसरे, मतलब एक इंसान से, अ, बीमारी एक इंसान से दूसरे इंसान में जाती है तो उसको हम लोग कहते हैं इन्फेक्शियस। अब जैसे किसी को कैंसर है, अब कैंसर वाले पेशेंट के साथ खाओ पियो कुछ भी करो, उस, है ना, तुमको कैंसर नहीं होगा, वो इन्फेक्शियस नहीं है। तो बात समझ में आ रही ना, इन्फेक्शियस क्या होती है? बात समझे, इन्फेक्शियस क्या होता है? जो बीमारी फैलेगी। डिजीज यूजुअली कॉज्ड, यानी कि है ना, इन्फेक्शियस डिजीज यूजुअली आमतौर पर कॉज्ड बाय माइकोबैक्टीरियम, जिस बैक्टीरिया के द्वारा फैलती है उसका नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, एमटीबी कहा जाता है। ठीक है, कौन सा बैक्टीरिया इसको फैलाता है, यानी किस बैक्टीरिया के कारण होती है, ठीक है, और ये एक इन्फेक्शियस डिजीज है। Tuberculosis generally affect the lungs, generally lungs को अफेक्ट करेगा, है ना, हमारे लंग्स प्रभावित होते हैं, but, but it can also affect other parts of the body. ये बात इंपॉर्टेंट है, है ना, बहुत से बच्चों को नहीं पता, बहुत से लोगों को नहीं पता होता है।
ठीक है, कि बॉडी के दूसरे पार्ट्स भी अफेक्ट होते हैं। Most infections show no symptoms, कई बार इन्फेक्शन इसका ऐसा होता है टीबी हो रखी है बट सिम्टम कोई नजर नहीं आता है, कोई सिम्टम नहीं दिखाई पड़ेगा कि टीबी है अगले इंसान को। In which case it is known as latent tuberculosis. शांत, पता नहीं चल रही है टीबी है अगले इंसान को और उसको टीबी है, क्योंकि कोई सिम्टम ही नहीं है, इंसान नॉर्मल है, ठीक है। अब जनरली ऐसा कब होता है, जब लंग्स के नहीं होते और बॉडी के अदर पार्ट्स में टीबी हो जाती है तो पता नहीं चलता है कि अगले इंसान को टीबी है, ठीक है। देखते हैं आगे क्या है हमारे पास। फिर क्या रहा है, typical, typical symptoms of, uh, okay, typical symptoms of active TB, ठीक है। एक होती है लेटेंट टीबी और एक होती है एक्टिव, जिसके अंदर हमको सिम्टम्स दिखाई देंगे आर क्रोनिक कफ, कफ होगा बहुत, है ना, ज्यादा कफ रहेगा, विद ब्लड, ब्लड आ सकता है उसके अंदर, कंटेनिंग म्यूकस, उसके अंदर म्यूकस होगा हल्का हल्का गाढ़ा गाढ़ा, फीवर आ सकता है, नाइट स्वीट, रात में पसीना आ सकता है और वजन लॉस, वेट लॉस हो सकता है। ये सिम्टम्स अगर दिखाई दें तो समझना कि टीबी के लक्षण हो सकते हैं, ठीक है। Infection of other organ, infection of other organ, एक ऑर्गन लंग्स, अब वो लंग्स के अलावा बात कर रहा है, can cause a wide range of symptoms, यानी कि अगर ये जो सिम्टम था, ये सिम्टम्स थे लंग्स के, ये सिम्टम्स किसके थे, लंग्स के। अब वो कह रहा है infection of other organ can cause a wide range of symptoms, ठीक है ना, वाइड रेंज मतलब कुछ और सिम्टम्स हो सकते हैं, ठीक। Tuberculosis is spread from one person to next through the air. Tuberculosis spread मतलब फैलती है from one person to next, एक इंसान से दूसरे इंसान को थ्रू, किसके थ्रू, एयर, छींक दिया, छींक, और हवा में जो हमारी छींकें हैं उसकी ड्रॉपलेट सी रह जाती हैं कई बार, ठीक है। When people who have active TB in their lungs, ठीक है, कैसे फैलता है, जब पीपल हु हैव, जो एक्टिव टीबी है उसके लंग्स में, वो थूके, कफ, स्पिट करे, स्पीक, बात करे और स्नीज, छींके, है ना। सीधी सी बात यह है कि जिसको टीबी है उसका सलाइवा, थूक अगले इंसान के अगर बॉडी में गया तो उसको टीबी हो सकता है, क्योंकि उसको थूक में सलाइवा, सॉरी, टीबी होने की संभावना बहुत ज़्यादा, मतलब टीबी मतलब माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस के होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। अब तुम लोगों को पता ही है जब कोई छींक देता है, छींटे कई बार ऊपर आ जाती हैं, है ना, हम लोग कहते हैं अकल नहीं है क्या, इसलिए हमेशा जब छींकते हैं तो मुंह पे नाक, आ, सॉरी, <laughs> मुंह पे रुमाल रख लेते हैं। ओके, आगे आते हैं, पीपल विद लेटेंट टीबी। अब समझ जाना लेटेंट टीबी का मतलब क्या है। लेटेंट मतलब जहां सिम्टम नहीं है। Do not spread the disease, अब सिम्टम्स ही नहीं है क्योंकि वो कफ, क्योंकि सिम्टम्स किस केस में नहीं दिखाई पड़ते, मैंने बताया जब लंग्स का डिजीज, लंग्स का टीबी नहीं होगा तो सिम्टम्स हमें दिखाई नहीं पड़ेंगे। हड्डी में हो जाता है, स्किन में हो जाएगा, अब यहाँ हाथ में है तो यहाँ से फैलने का कोई चांस नहीं है।
ठीक है। Active infection occur more often in people. Active infection जो होता है अक्सर ज्यादा होता है किन में, with H I V AIDS and in those who smokes, ठीक है ना, इन केसेस में ये ज्यादा होता है। Diagnosis of active TB is based on, जो टीबी एक्टिव होती है जिसमें सिम्टम्स दिखाई पड़ते हैं उसमें जनरली चेस्ट का एक्सरे होता है या as well as microscopic examination and culture of body fluid, मतलब कि थूक लिया जाएगा या बॉडी का फ्लूइड लिया जाएगा। कल्चर, कल्चर करने का मतलब होता है, अ, उस फ्लूइड को ना, अ, एक तरह का मीडियम प्रोवाइड करा के ना ग्रो करवाया जाता है, उसके अंदर बैक्टीरिया होगा तो वो ग्रो कर जाता है और हमें पता चल जाता है कि उसके अंदर बैक्टीरिया मौजूद है, ठीक है। ये डायग्नोसिस अभी हो सकता है बहुत से लोगों को समझ में नहीं आएगा, जो लैब, अगर कोई बच्चा लैब के थोड़ा बहुत नॉलेज होगा, कल्चर का मतलब जो समझ रहा होगा कि इस तरह अगार अगार प्लेट पे हम लोग बैक्टीरिया को ग्रो करवाते हैं, उसी अगार अगार प्लेट में हम बॉडी का फ्लूइड लेकर के छोड़ देते हैं, बैक्टीरिया होगा तो वो पनप जाता है, फल फूल जाता है, उसकी कॉलोनी दिखने लगती है, ठीक है। Then diagnosis of latent TB relies on the tuberculin skin test. जो लेटेंट टीबी है उसके लिए एक अलग टाइप का टेस्ट होता है, ट्यूबरकुलिन स्किन टेस्ट। इस टेस्ट में हमको बहुत अंदर नहीं जाना, बस समझ लो। और ब्लड टेस्ट, ये हम लोग क्या कर सकते हैं, ब्लड टेस्ट कर सकते हैं। प्रिवेंशन ऑफ टीबी, टीबी को अगर रोकना है, प्रिवेंशन, प्रिवेंशन मतलब अगर हमें लग जाए कि किसी को टीबी होने की संभावना है, कैसे पता है, मान लो परिवार में किसी को है तो हो सकता है परिवार में किसी और को भी होने की संभावना हो जाती है, तो प्रिवेंशन करना है, हमें रोकथाम करनी है। Involve screening those at high risk, है ना, जिनको संभावना बहुत ज्यादा है उसको एक तो स्क्रीन कर लो। मान लो पता चलता है परिवार में एक शख्स को टीबी है और बहुत टाइम से सब लोग साथ ही रह रहे थे, अब पता चला कि टीबी है, तो सभी को चेकअप करा लेना चाहिए, ऐसा ना हो कि किसी और को भी हो गई हो, ठीक है, यानी कि जो हाई रिस्क पर हैं। Okay, early detection and treatment of cases and vaccination with the bacillus, ठीक है, अर्ली डिटेक्शन बहुत पहले अगर हम पता लगा लें, ठीक है, एंड ट्रीटमेंट उसका इलाज, ठीक है, and vaccination with the bacillus Calmette Guerin, ये एक वैक्सीन आती है बीसीजी नाम से, इसको लगवाने से क्या होता है, जो पीपल हाई रिस्क पे होते हैं उनको, यानी कि मान लो परिवार में ही अब दस लोग हैं, है ना, माता पिता तीन भाई बहन है और एक को हो रखा है, तो रहेगा तो परिवार में ना वो, कि घर से बाहर निकाल दोगे उसे, तो बाकी लोग अगर ये टीका लगवा लेते हैं बीसीजी का तो संभावना बहुत कम हो जाएगी कि उसको टीबी हो। बात समझ में आ रही है? Okay, those at high risk include, कौन कौन है हाई रिस्क पे, किसको संभावना बहुत ज्यादा है, इंक्लूड कौन कौन आते हैं उसके अंदर, हाउस होल्ड यानी कि जो घर के अंदर लोग हैं, वर्क प्लेस आपको टीबी आपके साथ चार लोग काम कर रहे हैं, and social contact of people with active TB, यानी कि सोशल कॉन्टैक्ट, बस में जा रहे हो, टैक्सी में बैठे हो, अगले इंसान को टीबी है, बात कर रहा है, आपको पता नहीं है, तो ऐसे केसेस में होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। बात समझ में आ रही है? तो ये सब चीज़ें हमको ध्यान रखनी है। इसीलिए अब तो कोरोना के चक्कर में क्या हो गया, हम लोग मास्क लगाते ही हैं। जनरली भी अगर आप सफ़र कर रहे हैं भीड़ भाड़ वाली जगहों पर, मास्क लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा संभावनाएं हैं सफ़र से होने वाली बीमारियों से आप बचे रहेंगे। बात समझ में आ रही है? ट्रीटमेंट की बात करें, treatment requires the use of multiple antibiotics. Obviously बात है, एंटीबायोटिक जरूरत पड़ेगी over a long period. TB एकदम खत्म नहीं होता है, कम से कम सात से आठ महीने नौ महीने इलाज चलता है उसका, लॉन्ग पीरियड लिखा हुआ, बहुत लंबे समय तक एंटीबायोटिक लेनी पड़ती है, मल्टीपल, कई सारी अलग अलग। Antibiotic resistance is a growing problem. अब आजकल क्या हो रहा है, वो देखा ना आजकल ऐड आता है, <laughs> ऐड मतलब मीम आता है, देखा है, कॉइल के ऊपर मच्छर बैठा हुआ है, कॉइल का कोई फर्क ही नहीं है। देखा क्या कोई मीम देखा नहीं देखा? अरे मॉस्किटो कॉइल जो होती है उसके ऊपर आके मच्छर बैठ जाता है, उस मच्छर को फर्क ही नहीं पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि मच्छर की बॉडी अब क्या हो गई है, उस कॉइल के अंदर से जो धुआं निकलता है उसके लिए रेजिस्टेंट हो गई है। इतना ज्यादा उसको हम लोग दे रहे हैं लगातार कि उसकी बॉडी के ऊपर उसका असर नहीं हो रहा है। अब यही होता है, हमें क्यों मल्टीपल एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करना पड़ता है? अगर एक ही का इस्तेमाल करेंगे, या कई बार ऐसा होता है हम लगातार एंटीबायोटिक बदल रहे हैं, उसके बावजूद जो बैक्टीरिया है वो उसने क्या कर लिया, उस एंटीबायोटिक के लिए ढल गया कि आओ भैया हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, डालते रहो एंटीबायोटिक बॉडी में, वो ढल गया। ढल गया मतलब समझ रहे हो ना, अब उसको एंटीबायोटिक का उसके बाद फर्क नहीं हो रहा है। इसके लिए शब्द इस्तेमाल होता है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस। बात समझ में आई, किसके लिए शब्द इस्तेमाल हो रहा है? एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस, यानी कि वो बैक्टीरिया अब रेजिस्टेंस हो गया है। ये एक ग्रोइंग प्रॉब्लम है, आजकल ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। बैक्टीरिया बहुत जल्दी क्या होता है, रेजिस्टेंस हो जाता है, रेजिस्टेंट हो जाता है, ठीक है। Uh, with increasing rates of multiple drug resistant tuberculosis, ठीक है, जिसे मल्टीपल ड्रग्स दे रहे हैं उस केस में भी बैक्टीरिया रेजिस्टेंट हो जा रहा है। तो ये कुछ जनरल बातें थी। अब बात करें साइंस एंड सिम्टम्स की। साइंस सिम्टम्स थोड़ा बहुत हमने पीछे देखा, कफ अफ की बात करी थी, प्रॉपर नहीं देखा। आओ अब देख लें क्या है जनरल साइंस एंड सिम्टम्स। क्या होगा, बुखार आएगा, ठीक है, चिल्स, ठंड लग सकती है, नाइट स्वेट, या अभी हमने देखा था लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख मर जाएगी, वजन का लॉस हो सकता है, थकान हो सकती है, ये एक जनरल सिम्टम्स है। अच्छा ठीक है, बात करें टीबी को, हम लोग टीबी हुई कहां पर है, लंग्स में हुई है या लंग्स को छोड़ के किसी और पार्ट में हो गई है। अगर तो वो लंग्स में हुई है यानी लंग्स अफेक्टेड है तो उसे कहते हैं पल्मोनरी टीबी। पल्मो का मतलब होता है लंग्स, ये पल्मो वर्ड है, ये कहां से आया है, ये आया है लंग्स, तो इसीलिए किसको कहा जाता है पल्मोनरी टीबी, यानी कि लंग्स की टीबी है। बात समझ में आ रही है? If a tuberculosis infection is active अगर ये इन्फेक्शन एक्टिव है, एक्टिव मतलब समझ रहे हो ना, सिम्टम वाला हो जाएगा, एंड अफेक्ट द लंग, और लंग्स को अफेक्ट कर रहा है, then it is called pulmonary TB. तब हम इसको क्या कहते हैं, पल्मोनरी टीबी कहते हैं। सिम्टम की बात करें, चेस्ट में पेन हो सकता है, कफ आएगा विद, मतलब खांसी आएगी, और स्पुटम, गाढ़ा गाढ़ा जो कफ होता है वही बाहर निकलेगा। About 25% of people may not have any symptoms, ऐसा भी होता है। इस केस में भी 25% पीपल ऐसे होते हैं जिनमें सिम्टम्स नहीं दिखाई पड़ते हैं, पता नहीं चलता कि टीबी है, है ना। वो आजकल, अ, वो अमिताभ बच्चन ऐड करते हैं कि, अ, दो हफ्ते से ज़्यादा अगर का-, खांसी आ रही है तो जाके जांच कराएँ। खांसी आती है हम लोग सोचते हैं नॉर्मल है, लेकिन वो होती किसकी वजह से, टीबी की वजह से है। इसीलिए अगर दो से तीन हफ्ते हो गए हैं आपको लगातार कफ आ रहा है, आपको लेकिन बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं हो रही, केवल कफ आ रहा है। नॉर्मल खांसी भी कई बार दो दो हफ्ते तक लोगों को खांसी रह जाती है और ठीक हो जाती है, और टीबी वाली खांसी भी दो से तीन हफ्ते <laughs> रहती है और पता नहीं चल रहा है, तो इसीलिए चेकअप करा लेना चाहिए, है ना। वो सिम्टम नहीं समझ में आ रहा। Occasionally people make cough up blood in small amount, है ना, अपने कफ में कई बार कफ के साथ थोड़ा सा खून भी आ जाता है किसी किसी केस में। एक्स्ट्रा पल्मोनरी, एक्स्ट्रा मतलब लंग्स को छोड़ के, लंग्स को हटा करके उसकी बात करें तो क्या कह रहा है, when the infection spread outside the lung, lungs के बाहर कहीं होगा, called extra pulmonary TB. Extra pulmonary TB generally occur in people with the weakened immune system, जिनका इम्यून सिस्टम कमजोर होता है, ठीक है, और यंग बच्चों में, यंग चिल्ड्रन में, और जिनका इम्यून सिस्टम वीक होता है अडल्ट के केस में, उसी केस में क्या होगा, टीबी जो है वो दूसरे किसी पार्ट को इन्फेक्ट कर पाएगा। अदरवाइज जैसी बैक्टीरिया दूसरे पार्ट को इन्फेक्ट करता है, जिनका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होता है, इम्यून सिस्टम उसको किल कर देगा। बात समझ में आई? इम्यून सिस्टम उसको किल कर देगा, लंग्स के कहीं और छोड़ के किसी और जगह पे होने नहीं देगा। बट जिनका इम्यून सिस्टम वीक है उनको लंग्स के अलावा भी कहीं और भी हो सकता है। क्लियर है? बातें समझ में आ रही हैं? चलते हैं आगे। Extra pulmonary sites includes, extra pulmonary site, site मतलब जगह, कहां कहां पर हो जाता है? ल्यूरा। ल्यूरा होता है लंग्स के बाहर एक कवरिंग होती है, है ना, लंग्स, लंग्स के बाहर एक कवरिंग होती है, उसमें फ्लूइड भरा होता है, जिससे कि लंग्स क्या रहे, थोड़ा सा मॉइस्ट रहे, उसको ल्यूरा कहते हैं। सेंट्रल नर्वस सिस्टम लो दिमाग में हो गई अब टीबी, है ना, जिसको मेनिंजाइटिस भी कहते हैं, ठीक है, कहीं मेनिंजाइटिस का रूप आ जाता है। लिम्फेटिक सिस्टम, लिम्फ, जो हमारी बॉडी में लिम्फ भरा रहता है, एक सिस्टम अलग चलता है, वहां हो जाए। जेनाइटो यूरिनरी सिस्टम, है ना, यानी कि जो, अ, यूरिन वाला पार्ट है, लास्ट लेक्चर देखा था ना हम लोगों ने, urinary tract infection, urinary tract infection यानी वहां पर अगर हो जाए तो उसको कहेंगे जेनाइटो यूरिनरी। जेनाइटल मतलब जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हेल्प करें उन हिस्सों में, और प्लस यूरिनरी वाले किसी हिस्से में हो जाए तो उसको कहते हैं जेनाइटो यूरिनरी सिस्टम, ठीक है। जेनाइटो वर्ड बना है जेनाइटल, ठीक है ना, जेनाइट, उससे बना हुआ है, यानी कि वो पार्ट जो रिप्रोडक्शन में हेल्प करते हैं, टेस्टिस वगैरह आ जाएंगी, ठीक है। बोन्स में भी हो सकता है, जॉइंट्स में भी हो सकते हैं, अगर ऐसी किसी जगह पर होता है ये तो ये एक्स्ट्रा पल्मोनरी कहलाता है, और ये उनकी खास जगह है जहां पर ये अक्सर हो पाई जाती हैं, ठीक है। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें, कोर्स में तो नहीं है, मैं बता चुका हूं, बट समझ लेंगे तो क्या है, हमको पढ़ना थोड़ा सा आसान हो जाता है। देखो जनरली मैं लास्ट टाइम मैंने बात की थी फंगस में, जब हम लोग एंटी फंगल पढ़े थे, ठीक है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म में जनरली दो तीन जगह पे मैं फिर रिपीट करवा देता हूँ। ये मान लो कोई माइक्रो, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, तो जो मेरा एंटीबायोटिक है या कोई मेडिसिन है, एंटीबायोटिक है या कोई मेडिसिन है, कई तरीके से काम करती है। पहला काम क्या करेगी, वो जाकर के सेल मेम्ब्रेन को तोड़ देगी। दूसरा काम क्या करेगी, इसके अंदर प्रोटीन बन रहे हैं उनको रोक देगी। तीसरा काम क्या कर सकता है, आरएनए बन रहे हैं उनको खत्म कर देगा। चौथा काम क्या कर सकता है, डीएनए इसके रिप्लिकेट, जो डीएनए इसका रेप्लिकेट होता है, रेप्लिकेट मतलब 102 होता है, दुगना होता है, उसको रोक देगा ये। डीएनए रेप्लिकेशन जब सेल डिवाइड करता है ना, तो डीएनए भाई इस सेल के अंदर था, दूसरे सेल के अंदर जो डीएनए चाहिए तो डीएनए अपना दुगना करता है, आधा इधर इधर रख लेता है, आधा दूसरे सेल में दे देता है, ठीक है, ताकि वो सेल की सारी कंट्रोलिंग बनी रहे। तो ये तीन चार प्रोसेस, जनरल प्रोसेस दिमाग में रख लोगे तो बस हो गया काम। तो देखो क्या कह रहा है, आइसोनियाजिड एक ड्रग है जो क्या करता है, इनहिबिट, रोक देता है। क्या रोक देगा, Synthesis of mycolic acid essential for mycobacterial cell wall. उसकी सेल वॉल की, सेल वॉल के लिए इसेंशियल है, सेल वॉल की सिंथेसिस के लिए इसेंशियल है। अब सेल वॉल यानी कि अगर एक तरह से कह लो कि कमरा है, कमरे की दीवार तोड़ दें तो, तो कोई भी हमारे घर में आके घुस जाएगा। तो उसी तरह इसकी सेल वॉल जब टूट जाएगी तो बाहर का मटेरियल अंदर घुस जाएगा, अंदर का मटेरियल बाहर निकल जाएगा और इसकी डेथ हो जाती है। इनहिबिट आरएनए सिंथेसिस, <coughs> मैं बता दूं आरएनए ही वो चीज है जो प्रोटीन बनाने में हेल्प करती है, आरएनए ही वो चीज है जो प्रोटीन बनाने में हेल्प करती है, ठीक है। तो ये इसको क्या करेगी, हम्म, तो ये क्या करेगा, उसको रोक देगा। Ethambutol inhibit mitochondrial arabinosyl transferase, ठीक है ना, एराबिनोसिल ट्रांसफरेज एक एंजाइम है, inhibit the synthesis of cell membrane. ये एंजाइम को रोकेगा, जिससे क्या होता है, सेल मेम्ब्रेन बननी रुक जाती है। क्या हो जाएगी, सेल मेम्ब्रेन बनना बंद हो जाएगी। तो देखो सेल मेम्ब्रेन हो गया, सेल वॉल हो गया, ठीक है। तीसरा आते हैं again disturb mycobacterial cell wall, ये भी क्या कर रहा है, उसकी सेल मेम्ब्रेन को ही अफेक्ट कर रहा है। तो फिलहाल यहाँ पे हमने इफेक्ट देखे, एक तो कौन सा इफेक्ट था, सेल वॉल को तोड़ रहा है और दूसरा इसके अंदर की सेल मेम्ब्रेन, ठीक है ना। तो बैक्टीरिया या कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उसको खत्म करना है तो उसकी सेल तोड़ दो, उसकी सेल वॉल तोड़ दो, उसके अंदर की कोई चीज़ जो प्रोटीन बन रहा है या उसका जो मेटाबॉलिज्म हो रहा है उसको रोक दो। इसी तरीके से हमारी क्या करती हैं, ड्रग्स काम करती हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो ये मोड ऑफ एक्शन क्या है, जनरली इनका कोई मतलब नहीं है, बट पता होगा कि हाँ ऐसे काम करते हैं तो हमारे लिए क्या थोड़ा सा समझना आसान हो जाता है। आओ देखते हैं आगे क्या बोल रहा है ये। Anti tubercular agents classification, अब ये तुम लोगों का काम हो गया, क्लासिफाई करना है। फर्स्ट लाइन ड्रग किसे कहते हैं? फर्स्ट लाइन ड्रग वो होती है, ठीक है, जिसको हम लोग हमारी फर्स्ट चॉइस होती है कि हाँ इनको हम इस्तेमाल करेंगे तो इससे हमारा ट्रीटमेंट अच्छा होता है, बिना साइड इफेक्ट का होता है, जल्दी असर होता है। आइसोनियाजिड, रिफैम्पिसिन, पायरामाजिड, pyrazinamide, ethambutol और स्ट्रेप्टोमाइसिन। सेकंड लाइन जनरेशन में आते हैं फ्लोरोक्विनोलोन्स, अदर ओरल ड्रग्स और इंजेक्टेबल ड्रग्स, ठीक है, अमिकासिन, कानामाइसिन, कैप्रियोमाइसिन, ठीक है। तो ये तुमको तो याद करना पड़ेगा, इसमें कोई और ऑप्शन है नहीं, क्लासिफिकेशन तो हमको याद करनी करनी है। क्लियर है बातें? चलें आगे। ओके, तो फर्स्ट लाइन सेकंड लाइन समझ में आ गया, फर्स्ट लाइन कौन सी होती है और सेकंड लाइन कौन सी होती है। आगे आते हैं, अब आते हैं हमारे पास जो हमारे ड्रग्स हैं, हमारे कोर्स में दे रखा है I N H. क्या नाम है I N H का, फुल फॉर्म क्या है? I N H का फुल फॉर्म है isonicotinic acid hydrazide. Isonicotinic acid hydrazide क्या होता है आइसोनियाजिड, आओ देख लें इसको क्या बोल रहा है ये। Isoniazid also known as isonicotinic acid hydrazide I N H is an antibiotic used for treatment of tuberculosis. यह एक एंटीबायोटिक है जिसको हम ट्रीटमेंट ट्यूबरक्लोसिस के ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल करते हैं। हो गई बात। फॉर एक्टिव ट्यूबरक्लोसिस, कौन सी ट्यूबरक्लोसिस है? एक्टिव, इसके सिम्टम्स दिखाई पड़ेंगे, है ना, लेटेंट वाले के सिम्टम दिखाई नहीं देते हैं। ध्यान रखो, नोट्स डिस्क्रिप्शन में अगर चाहो तो पहले ही निकाल के रख लो और उसमें क्या करो, मार्क करते चलो। It is often use together with rifampicin. Rifampicin के साथ अक्सर इसका इस्तेमाल किया जाता है। Rifampicin, pyrazinamide and either streptomycin और ethambutol, मतलब कॉम्बिनेशन में इसका इस्तेमाल होता है। For latent tuberculosis it is often used by itself, यानी कि अगर लेटेंट है तो हम इसको अकेले ही बाय इटसेल्फ, अकेले ही अकेले काम कर जाएगा, किसी दूसरी जरूरत नहीं है, ठीक है ना। It is usually taken by mouth, है ना, माउथ से लिया जाता है, but may be used by injection into muscle. ध्यान रखो बच्चों, जितनी भी टीबी की दवाई हैं ज्यादातर सब टैबलेट्स यानी कि हम ओरल ले सकते हैं ज्यादातर, ठीक है ना, कुछ एक आध आता है अलग अलग केस में, वरना ज्यादातर सब क्या ओरल चलती हैं। केमिकल नेम स्ट्रक्चर, इसके ऊपर स्टार बना हुआ है, दिख रहा है हमको, तो केमिकल नेम और स्ट्रक्चर हमारे कोर्स में है और बड़ा सिंपल है इसका, ठीक है। ये क्या हो गया, सी लगा हुआ है, सी ओ एन एच है ना। तो ये देखो, दिस इज हाइड्राजीन, ये क्या होता है, हाइड्राजीन, ठीक है ना। ये लगा हुआ कार्बो, तो ये क्या हो गया, सी पे ओ लगा तो कार्बोहाइड्राजीन ये हो गया, पायरिडीन 1 2 3 एंड 4, तो पायरिडीन ओके 4 कार्बोहाइड्राजीन, ठीक है ना। ये लगा हुआ है दिस पायरिडीन आ गया ग्रुप मेरे पास, कार्बो और हाइड्राजीन। तो इस तरह से हाइड्राजाइड, हाइड्रोजन क्योंकि इसके साथ लगा हुआ है तो हाई ओ के साथ, तो हाइड्राजाइड, ठीक है ना। सिंपल सा स्ट्रक्चर है, याद कर सकते हैं। स्ट्रक्चर बनाना तो सिंपल है ना, आते होंगे इस तरह से बना लिया, हेक्सागन बना लिया और ये अपना ये बना लिया, ठीक है, और यहाँ पे हमने एन बना लिया। चलो आगे आते हैं, यूज की बात करें तो अब देखो यूज सब में एक ही है, it is used for tuberculosis, ठीक है, सब में एक ही है, यूज्ड फॉर ट्यूबरक्लोसिस। इसी तरीके से बच्चों हर किसी का आप कर सकते हो, मैं क्वेश्चंस भी कराऊंगा, बड़ा सिंपल रहेगा, आपको क्वेश्चन करा दूंगा तो इतना इजी लगने लगेगा ये, जिसकी कोई हद नहीं है, डरो नहीं बिल्कुल भी। आइसोनियाजिड, अब लैंग्वेज तो देखो खुद से लिखनी पड़ेगी कि यह जो दवा है आइसोनियाजिड, यह वह दवा है जो टीबी के रोकथाम में इस्तेमाल होती है। ये तो हो गया हिंदी, ठीक है। अब इसकी इंग्लिश क्या हो जाएगी, आइसोनियाजिड इज अ मेडिकेशन या इट इज यूज्ड इट या it is a drug used to treat active tuberculosis, ठीक है। एक्टिव भी ना ध्यान रहे कोई बात नहीं, सिंपल लिखो ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है, टीबी का इन्फेक्शन। बात समझ में आ गया ना? तो थोड़ी सी लैंग्वेज लिख लो, एक चीज ध्यान रखो, ट्यूबरक्लोसिस में इसका इस्तेमाल हो रहा है। अब इसके अलावा कोई और एक के दुखे के एक और इस्तेमाल होते हैं, हमें वो याद करने की जरूरत नहीं है अभी। स्टेबिलिटी स्टोरेज सब में सेम रहेगा, स्टोर एट टेम्परेचर 20 से 25, ये याद ना रहे छोड़ दो, लिख दो रूम टेम्परेचर, क्या लिख दो, रूम टेम्परेचर लिख दो, ठीक है। टाइटली क्लोज कंटेनर रखना चाहिए, गिर जाएगी, फैल जाएगी, प्लस मॉइस्चर जा सकता है अंदर, keep away from light and moisture. Okay, tablet syrup के रूप में अवेलेबल है। ब्रांड नेम की बात करें तो नाइट्राजिड, रिफाटर, रिफामेट और आइसो, आइसोना रिफ, ये ब्रांड नेम है इसके। क्लियर होगी बातें, आओ आगे चले। Ethambutol, it is use to treat tuberculosis, obvious ही बात है, टीबी पढ़ रहे हैं या टीबी का ड्रग है तो टीबी में काम करेगा करेगा। इसमें एक लाइन और जोड़ सकते हो, it is an anti infective drug use, क्योंकि हम लोग एंटी इन्फेक्टिव पढ़ रहे हैं ना, क्या पढ़ रहे हैं, एंटी इन्फेक्टिव के अंदर ही सारी बातें पढ़ रहे हैं, तो एक लाइन अपने आप से जोड़ सकते हो, it is an anti infective drug use to treat tuberculosis. बात समझ में आ रही है? तो जरूरी नहीं कि बिल्कुल लकीर के फकीर बन जाओ, जो पढ़ा रहे हैं बस वही छापना है, ऐसा नहीं है, थोड़ा अपना कॉमन सेंस भी लगाना है।
है ना। ध्यान रखो इस चीज को, बिल्कुल भी ऐसा नहीं कि टीचर जो लिखवा रहा है पढ़ा रहा है बिल्कुल वही लकीर के फकीर बनते चले जाओ, थोड़ा कॉमन सेंस लगाते चलाओ चले जाओ और चीजें आसान होती चली जाएँगी। फर्स्ट लाइन, अगर तुमको क्लासिफिकेशन याद है तो लिख सकते हो it is a first line, ठीक है ना, फर्स्ट लाइन ऑफ चॉइस है ना, फर्स्ट लाइन वाला है वो सेकंड लाइन वाला नहीं है हमारे पास, फर्स्ट लाइन की ड्रग है हमारे पास। बट एडजंक्टिव ट्यूबरक्लोसिस, एडजंक्टिव मतलब साथ में किसी के, याद रहे तो अच्छी बात, नहीं तो कोई बात नहीं। या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं फर्स्ट लाइन बट एडजंक्टिव मतलब किसी के साथ में, और we can give this medicine with some other medicine, अपनी लैंग्वेज बना लो, कोई दिक्कत नहीं है। Which is used only in combination, जो कि हमेशा कॉम्बिनेशन में ही इस्तेमाल होता है, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। Which is used only in combination, मत लिखो ऐसी भाषा भाई, थोड़ा और सिंपल कर लो। It is a first line drug and it is also used with some other drugs also, लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। It is usually given in combination with other tuberculosis, ठीक है, वही बात आ गई। Medication such as isoniazid, rifampicin, वो क्लासिफिकेशन अगर याद हो गया तो ये तो लाइन आप आराम से बना के लिख सकते हो, है ना, कि हम लोग इसको इसके साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। Okay, ethambutol is an antibiotic with bacteriostatic, static मतलब उसको रोकने वाला, एंटी माइक्रोबियल है, ठीक है, एंड Anti-Tubercular प्रॉपर्टीज, इस एक तरह से इसका क्या आ गया, ये यूज आ गया। It may also be used to treat Mycobacterium avium complex and Mycobacterium kansasii. ये दो <clears throat> और बैक्टीरिया दे दिए हैं जिनको ये क्या करता है, रोकथाम में काम आता है। It is taken by mouth, ये माउथ से ली जाती है। Okay, chemical name and structure की बात करें तो आओ देखें क्या है chemical name and structure. Okay, तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं, हमको यहाँ दिख रहा है साफ साफ ब्यूटेन टू ऑल, कहीं से भी ले लेते हैं हम लोग, एक सी, दूसरा सी, तीसरा सी, चौथा सी, तो ये तो हो गया one two three and four, butane, butane two ol तो ये रहा भैया। अब बच गया चेन, यहां डाल दो वन और यहां डाल दो टू, तो टू पर क्या लगा हुआ है, टू के one two three and four, two के उस पर क्या लगा हुआ है, वन पर हाइड्रोक्सी, ब्यूटेन टू से जुड़ा हुआ है तो टू से आइल, और ये अमीन ग्रुप लग गया यहां पर, ठीक है ना, अमीन, फिर इथाइल और अमीनो, फिर ये वाला अमीनो और ब्यूटेन वन ऑल, ठीक है ना। अब काफी ज़्यादा समझ में आ रहा होगा, पीछे से कैसे चलते हैं हम लोग। ओके, यूज इसका वही है, use to treat tuberculosis. Okay, stability storage same है, फॉर्मुलेशन टैबलेट है, ब्रांड नेम मायमब्यूटॉल, कॉम्ब्यूटल, इथेम्ब्यूटॉल के नाम से ही है। इसमें आ, ये जो हम पढ़ रहे हैं क्या, टीबी की दवाइयों में एक खासियत है, जो ड्रग का नाम है उसके नाम से दवाइयाँ पक्का है, ठीक है ना। तो उसका एक नाम, तो जो ड्रग का नाम है इथेम्ब्यूटॉल, उसी के नाम से एक ड्रग, एक मेडिसिन, जो एक ब्रांड नेम है, तुमको वो मिल जाने वाला है। क्लियर है?
ओके, नेक्स्ट देखते हैं पैरा अमीनो सैलिसाइलिक एसिड, ठीक है ना, इसे हम पी ए एस भी बोल देते हैं शॉर्ट में कई बार, वो लिखा भी हुआ है। ओके, इसका दूसरा नाम क्या है? Four amino salicylic acid, four amino salicylic acid also known as para amino salicylic acid, ठीक है ना, and sold under the brand name Paser या पासर, ठीक है। Four amino salicylic acid is an amino benzoic acid. क्या है ये? अमीनो बेंजोइक एसिड, बेंजोइक ये रहा, और इसी में एक अमीन ग्रुप और लगा दें तो ये हो गया अमीनो बेंजोइक एसिड, है ना। सिंपल है, सब इजी हो जाएगा, डोंट वरी, सीखते चलो केवल अभी। That is salicylic acid, amino benzoic acid, that is salicylic acid substitute by an amino group, यानी कि सैलिसाइलिक एसिड जो है वो सब्सटीट्यूटेड होता है, यानी कि सैलिसाइलिक एसिड में एक जगह पे ओ एच और आ जाएगा और उसकी एक जगह पर हम लोग अमीनो ग्रुप और लगा देते हैं एट पोजीशन नंबर फोर। तो देखो यहाँ पर होता क्या है, ये रहा C O H group, C O H, ठीक है, और ये लगा वो, ये जो है मेरे पास ये हो गया सैलिसाइलिक एसिड। ओ ना होता तो बेंजोइक एसिड हो जाता ये, ठीक है, ओ लग गया तो सैलिसाइलिक एसिड। इसी के पैरा पे लगा हुआ है नंबर फोर पे, वन टू थ्री एंड फोर पे क्या लगा हुआ है, अमीन लगा हुआ है। क्लियर है? तो ठीक है, वही कह रहा है सब्सटीट्यूटेड, यानी कि फोर्थ नंबर पे आकर के एक एच हट गया। बेंजीन पता ना कैसी होती है, या बेंजीन पता है कैसी होती है, ये देखो ये बेंजीन है ना, हर एक कार्बन और यहां पर एक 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 एच अभी और है, है ना, कार्बन की वैलेंसी फोर होती है, ये कार्बन एक दो तीन चार, ठीक है ना, तो यहां से एक एच हटा गया है, इसके लिए वर्ड इस्तेमाल हुआ है सब्सटीट्यूटेड। एक एच हट गया है तो इसके लिए वर्ड क्या इस्तेमाल हुआ है, सब्सटीट्यूटेड, एक की जगह पे दूसरा लग जाना। कौन हो गया, अमीनो ग्रुप आ गया है। It is antibiotic primarily use to treat tuberculosis. अब ये बात तो जनरल है, लिख रहे हैं, अगर पता है ड्रग किसके बारे में तो ये दो तीन लाइनें तो मन से बना के लिख दोगे। Specifically it is use to treat active drug resistant tuberculosis, यानी कि जो ट्यूबरक्लोसिस ड्रग से रेजिस्टेंट हो गई है उसके केस में इसको इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। With other anti tuberculosis medication, कुछ और भी ट्यूबरक्लोसिस का मेडिकेशन हम लोग इस्तेमाल करें। It is typically taken by mouth, इसे जनरली माउथ के द्वारा लिया जाता है। ये इसका नाम हमने डिस्कस कर लिया, स्ट्रक्चर, ठीक है ना, one two three four para amino salicylic acid, ठीक है, या पैरा अमीनो टू हाइड्रोक्सी, आईयूपीसी करनी है हमें, वो सैलिसाइलिक एसिड भी बोल देते हैं जनरली, आईयूपीसी करनी है। टू पे क्या लगा हुआ है, हाइड्रोक्सी, टू पे क्या लगा हुआ है, हाइड्रोक्सी।
यूज की बात करें, सेम यूज है, ट्यूबरक्लोसिस में इस्तेमाल होगा, स्टेबिलिटी स्टोरेज सेम है, फॉर्मुलेशन टैबलेट है, ब्रांड नेम पेसर और ग्रैंडुपस के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। क्लियर है? Okay. Pyrazinamide, it is a first line anti tuberculosis. ये भी क्या है? First line anti tuberculosis medication है। For active tuberculosis it is often used with rifampicin isoniazid. इसकी एक्टिविटी और अच्छी हो जाए इसलिए हम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं rifampicin और आइसोनियाजिड के साथ में, एंड आइदर स्ट्रेप्टोमाइसिन और ethambutol. मतलब जनरली क्या है, तुमको यहाँ पर एक लाइन एक्स्ट्रा जोड़ देनी है to make it more effective. It is used with some other drugs in combination. Give one और टू नेम जो तुमको याद है क्लासिफिकेशन से, वो तुम एक दो नाम डाल सकते हो। It is not generally recommended for the treatment of latent tuberculosis. ठीक है, याद रहे तो अच्छी बात, वरना कोई बात नहीं। लेटेंट के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। टेकन बाय माउथ, माउथ के द्वारा लिया जा रहा है। ओके, और इधर ये हमारे पास सिंपल है, पायराजीन टू कार्बोक्सामाइड। ठीक है ना, ये मेरे पास क्या आ गया, पायराजीन और ये carboxamide, C O N H two होता है ना, अमाइड होता है, तो कार्बोक्सामाइड आ गया। केमिकल नेम में स्ट्रक्चर आ गया। यूज की बात करें, वही एक्टिव ट्यूबरक्लोसिस में काम आता है। स्टेबिलिटी स्टोरेज वही सेम है। ठीक है, फॉर्मुलेशन टैबलेट और सस्पेंशन, पता है ना सस्पेंशन क्या होता है, हिला के जो दवाई दी जाती है। ब्रांड नेम पायराजाइड, पीजाइड, पाइजिना, जीनामाइड। देखो नाम से ही, pyrazinamide से ही नाम से सारे ब्रांड नेम निकले हुए हैं। यही काम तुमको भी करना है, जो ब्रांड नेम है ये वाले याद नहीं हो रहे हैं तो नेट पे जाओ, ठीक है ना, और क्या करो, जो ड्रग के नाम से मिलते हुए ड्रग्स के और नाम है उनसे, उसको तुम लोग क्या करो, लिखो या याद करो। कोशिश तो मैं यही करता हूँ जो ड्रग का नाम है उसी के नाम वाले यहाँ पर दूं, लेकिन कई बार थोड़ा सा हो जाता है इधर उधर के ड्रग्स, कोई बात नहीं। आगे आते हैं, rifampicin. Rifampicin is a member of class rifamycin. Rifamycin का मेंबर है ये। डेट इज अ, ए दो बार हो गया, कोई बात नहीं। सेमी सिंथेटिक एंटीबायोटिक, कैसा है ये? सेमी सिंथेटिक एंटीबायोटिक है। ठीक है, rifampicin also known as rifampin, इसको हम रिफैम्पिन के नाम से भी कहते हैं, is an antibiotic used to treat several types of bacterial infection. ठीक है, ये तो जनरल वर्ड आ गया ना कि rifampicin है, कई टाइप के बैक्टीरिया किल कर रहा है तो ये लाइन तो सब में ऐड कर दो। It is used to treat several types of bacterial infection including TB. TB में भी काम में आता है भाई, है तो बैक्टीरिया को किल करने वाला। ठीक है, जैसे बोल रहा है माइकोबैक्टीरियम ओवियम कॉम्प्लेक्स, लेप्रसी, कुष्ठ रोग जो होता है हमारा, एंड लेजेनर्स डिजीज। ठीक है ना, लंग का जो इन्फेक्शन होते हैं उनको हम लोग लेजेनरिस डिजीज कहते हैं, जो लंग्स के इन्फेक्शन होते हैं, कंबाइंड बोल देते हैं। It is strongly recommended for latent TB. इसको किसके लिए किया गया है? लेटेंट टीबी के लिए स्ट्रांगली रिकमेंडेड है ये, यानी कि लेटेंट टीबी में बहुत ज्यादा असर करता है ये।
Rifampicin may be given either by mouth और इंट्रावीनसली, माउथ या इंट्रावीनसली इसको दिया जाता है। इंट्रावीनसली समझ रहे हो ना, नस के अंदर डायरेक्ट इंजेक्शन कर देंगे। लिख लेना हिंदी में इसको, जिनको नहीं पता अभी, जो लोग लेक्चर पहली बार देख रहे हैं, जो लोग देखते आ रहे हैं वो लोग एक्सपर्ट हो गए होंगे। क्लियर है? केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर, इसका नाम इतना खतरनाक है, फिर भी मैं लेके आया इसको। उसका रीज़न ये था कि मैं कराता आ रहा हूँ, ठीक है। तो फिलहाल मैं इसका नाम कहाँ से क्या आ रहा है उसको अभी यहाँ डिटेलिंग नहीं करूँगा, क्योंकि काफ़ी बड़ा नाम है, इसको कहीं से स्टार्ट करूँगा कहीं लेके जाऊँगा तो तुम लोग भी कंफ्यूज हो जाओगे। फिलहाल जस्ट फॉर नॉलेज कि हाँ ड्रग है, उसका स्ट्रक्चर है, वरना बच्चे कहेंगे सर इसका तो आपने नाम और स्ट्रक्चर कराया नहीं, सबका कराते हैं, तो अपने कोर्स में नहीं है, फिर बता रहा हूँ, बट देख लो काफ़ी घुमावदार है इसका ये, ठीक है। नाम अभी नहीं करा रहा हूँ कि कहाँ से कहाँ ब्रेक होगा, कई सारे ग्रुप है, फिर घूम के लग रहा है, फिर उसमें लग रहा है, कंफ्यूज कर जाओगे, ठीक है। आईयूपीएसी कराऊंगा तो पक्का कराऊंगा, परेशान नहीं होना, ठीक है। प्रैक्टिस के लिए, कोर्स में नहीं है। देखो फिर बता दूं मैं, जिनके ऊपर स्टार लगा हुआ है, जिन बच्चों को लग रहा है कि ये सब चीज़ें एक्स्ट्रा हैं, तो ठीक है एक्स्ट्रा रहने दो, नॉलेज के लिए बच्चा जो आगे और बी फार्मा या कुछ और आगे तैयारी करना चाहता है वो तो सब करता चले। जो केवल d pharma तक सीमित रहना चाहते हैं वो बच्चे केवल स्टार वाले, केवल स्टार जिनके भी स्टार लगा के रखता हूं मैं, मैं क्या पीछे कोर्स से ही लग के आया स्टार, उनके ही आईयूपीएसी और क्या करें केमिकल स्ट्रक्चर को याद करें, सबके नहीं। क्लियर है? आगे आते हैं। यूज की बात करें तो सेम है, it is use to treat active, यहाँ पे एक्टिव हटा देना, एक्टिव यहाँ पे क्या आ जाएगा, लेटेंट आ जाएगा, है ना। ये तो बोला था यहाँ पर अभी, किसके लिए है ये, it is latent, strongly recommended for latent TB infection, ठीक है ना, रिफैम्पिसिन। चलो आगे आते हैं। फॉर्मुलेशन कैप्सूल पाउडर के रूप में अवेलेबल है। ब्रांड नेम की बात करें तो आर्सिन, रिफापिन और रिफवेल के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। आगे चलते हैं, ठीक है। bedaquiline, इसके बात करें अगर तो ये सोल्ड बेचा जाता है, इसका एक बड़ा ही फेवरेट, फेवरेट बोल रहा हूँ, बड़ा ही फेमस ब्रांड है, इसको सरच्यूरो के नाम से बोलते हैं या सरट्यूरो के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। It is use to treat active tuberculosis. देखा rifampicin वाला जो था, केवल थोड़ा दिमाग लगाओगे कि आठ ड्रग थे, आठ में से एक पांचवा चला गया rifampicin, वो था लेटेंट के लिए, बाकी सारे किसके लिए आ रहे हैं, एक्टिव ट्यूबरक्लोसिस। अब एक्टिव ट्यूबरक्लोसिस क्या होती है बोलो? हाँ, जिसमें सिम्टम्स दिखाई देते हैं। <laughs> दिमाग रखो थोड़ा सा भैया, नोट सामने रखो। जिसमें सिम्टम्स दिखाई देते हैं उनको एक्टिव बोलते हैं, अभी कर-, बताया था मैंने। और जिसमें सिम्टम्स नहीं दिखते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लेटेंट, ठीक है। सोया सोना नहीं, सोया मत करो लेक्चर में। Specifically it is use to treat multi drug resistant tuberculosis, है ना। मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट ट्यूबरक्लोसिस के केस में इसको इस्तेमाल करते हैं, यानी कि जहां पर ड्रग्स क्या हो गया है, मल्टी ड्रग्स के लिए रेजिस्टेंट हो गया है, अलॉन्ग विद अदर मेडिकेशन, कुछ और मेडिकेशन के साथ हम इसका इस्तेमाल कर लेंगे। यूज्ड बाय माउथ, अब माउथ से लिया जाएगा तो जनरली ऑब्वियसली बात है या तो टैबलेट होगा या सिरप होगा, ठीक है ना। <coughs> ओके, केमिकल नेम और स्ट्रक्चर देख लें इसका, कर लें।
हाँ ठीक है, आओ देखते हैं, इसका तो कर ही सकते हैं। ओके, ये देख लेते हैं, one two, okay, C C C C, one two three four. देखो देखने में टेढ़ा लग रहा है ये, है ना, क्योंकि यहाँ पे अल्कोहल सबसे प्रायोरिटी पर रहेगा, तो वन टू थ्री फोर ये आ गया मेरा क्या, अल्कोहल, ठीक है ना। और ये आ गया वन टू और थ्री, ये आ गया one two three four five and six. फिर सेवन एट की जरूरत नहीं है क्योंकि इसके वन पर एक तो लगा हुआ है फिनाइल, ठीक है ना, इसके वन पे क्या लगा हुआ है, एक लगा हुआ है फिनाइल, ठीक है, एक लगा हुआ है इधर पर नेप्थलीन। खैर इधर पे आते हैं, इस वाले पे आते हैं, इस पे क्या लगा हुआ है, इधर से स्टार्ट करेंगे एन से, प्रायोरिटी रहती है वन टू थ्री। तो सिक्स पे क्या लगा हुआ है ब्रोमो, टू पे क्या लगा हुआ है मिथॉक्सी, <coughs> ठीक है, क्यूनोलिन। क्या हो गया बाद बाकी ये मेरे पास क्यूनोलिन हो गया, थ्री से जुड़ा हुआ है तो थ्री आई। फिर इसके फोर पे जाऊंगा तो डाईमिथाइल अमीनो, सी और सी, डाईमिथाइल अमीनो। टू पर और क्या लगा हुआ है नेप्थलीन, और नेप्थलीन जुड़ा किससे, वन से जुड़ा हुआ है तो वन आइल, और ये फिर वन पे क्या लगा हुआ है फिनाइल ब्यूटेन टू ऑल, ठीक है ना, ये अल्फाबेटिकल तक कर रखा हमने, एन और फिर ये पी है, तो ये इसका क्या हो गया, नाम हो गया ये। क्लियर है? ओके। यूज की बात करें, it is used with other medication to treat active tuberculosis, ठीक है, स्टेबिलिटी स्टोरेज सेम है, टैबलेट है, सर्टिरो इसका <coughs> ब्रांड नेम है। आगे आते हैं delamanid, ठीक है ना, delamanid sold under the brand name Deltyba. Okay, delamanid is a nitro dihydroimidazoxalazole derivative with anti mycobacterial activity, ठीक है ना। बच्चे सोचते हैं सर आप ही को पढ़ने में इतनी दिक्कत हो रही है, हम कैसे करेंगे, सब होगा, ठीक है। इमीडा जो, इमीडा जू सा जुक्साजोल, इमीडा जुक्साजोल, ठीक है। तो ये क्या है, डाईहाइड्रो इमीडा, इमीडा जुक्साजोल का डेरिवेटिव है। याद रहे तो अच्छी बात, वरना कोई बात नहीं, ठीक है ना, ब्रांड नेम तो याद ही रहेगा। तो इसका जनरल इंट्रो में क्या क्या, देखो अब तुम लोग शायद पकड़ लिए होगे, जनरल इंट्रो में मैं क्या क्या देता हूँ, एक इसका खास ब्रांड नेम देता हूँ, कैसे लिया जा रहा है, ठीक है, मेन काम क्या है इसका, ये दो तीन चीजें इसके जनरल इंट्रो में दे दोगे, टीचर समझ जाएगा तुमको चीजें आती हैं। ओके, ठीक है। तो specifically it is used along with, किसके साथ, along with other anti tuberculosis, कुछ और भी एंटी ट्यूबरक्लोसिस है उनके साथ इसका इस्तेमाल में आता है, ठीक है। Generally for active multi drug resistant tuberculosis, यानी कि जो मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट ट्यूबरक्लोसिस है, जो ट्यूबरक्लोसिस रेजिस्टेंट हो गए हैं उनमें इसका इस्तेमाल होता है। केमिकल नेम और स्ट्रक्चर कर लें, कि रहने दें, चलो कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ देखते हैं हम लोग ऑक्साजोल, ये है हमारे पास ऑक्साजोल और इसकी नेमिंग आती है हमारे पास टू मिथाइल, एक मिनट अभी आ रहे हैं, ये आ गया वन, देन टू और one two three four nitro imidazole, three H imidazole कहाँ गया ये? ओके एक मिनट वहाँ पे करते हैं अभी। टू पे मिथाइल हो गया ये, सिक्स पे nitro, one two three, one two, sorry ये आ गया, देखो इधर पे one two three four five and six, six पे क्या लगा हुआ है ये नाइट्रो लगा हुआ है। क्लियर है, समझ रहे हो? तो देखो नाम से स्ट्रक्चर को बनाना आना चाहिए या नाम से स्ट्रक्चर को पकड़ना आना चाहिए, इतना भी सीखोगे अगर धीरे धीरे करके तो बातें तुमको समझ में आने लगेंगी। ठीक है, तो one two three four five six nitro पे हो गया ये। आगे आते हैं टू पर और क्या लगा हुआ है, टू पर ये लगा हुआ है मिथाइल। ठीक है, फिर यहाँ पे आ जाओ, ये सी लगा हुआ है, इसके वन टू थ्री एंड फोर। ठीक है, ये सिक्स पे नाइट्रो हो गया, इसके टू पर इसका फोर ये वाला, फिर वन टू थ्री फोर ये वाला, फिर इसके फोर पर, ठीक है, वन टू थ्री एंड फोर। तो समझ रहे हो तीन फोर कैसे आ गए, और उस पर क्या लगा हुआ है सी ट्राईफ्लोरो मिथॉक्सी, है ना, ये सी लगा हुआ है ना, तो ट्राईफ्लोरो, तीन फ्लोरो हो गया और ये मिथॉक्सी हो गया, तो ट्राईफ्लोरो मिथॉक्सी। फिर ये वाला ग्रुप क्या बन गया फिनॉक्सी, ठीक है फिनॉक्सी, ये क्या बन गया पिप्रिडीन, ठीक है, फिर ये वापस से क्या बन गया फिनॉक्सी, और ये एक सी मिथाइल। तो इस तरीके से नाम पीछे से नंबरिंग आगे से फिर पीछे से नेमिंग करते हुए हम लोग चले आते हैं और ये इसका नाम हो जाता है। क्लियर है, चलें आगे। Use, it is used again वही ट्यूबरक्लोसिस, स्टोरेज स्टेबिलिटी सेम है, फॉर्मुलेशन टैबलेट, ब्रांड नेम है इकलौता डेल्टाइबा। ठीक है, चलें आगे। ओके, लास्ट ड्रग है pretomanid. ठीक है, इट इज एन एंटीबायोटिक, लगभग सभी के सभी क्या है एंटीबायोटिक, क्योंकि बैक्टीरिया को किल कर रहे हैं तो सब एंटीबायोटिक ही हो गए। Use for the treatment of multi drug resistant tuberculosis affecting the lungs. वो ट्यूबरक्लोसिस जो मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट हो चुके हैं और लंग्स को अफेक्ट कर रहे हैं, उनमें इसका इस्तेमाल होगा। Pretomanid is a nitro imida Zoxazine anti mycobacterial agent used in combination with other anti tuberculosis drug. ठीक है, थोड़ी सी ये लाइन टफ हो जाती है क्योंकि नाम थोड़ा सा इसके अंदर लंबा है, ना याद रहे तो हटा देना इसको, कोई बात नहीं, सिंपल लेना, इट इज यूज्ड, ऐसे लिख लेना, इट इज यूज्ड इन, यहाँ से लिख लेना, it is used in combination with other anti tuberculosis drugs. थोड़ा सा दिमाग लगाओ, प्रेजेंस ऑफ माइंड। मैंने क्या कहा, लकीर का फकीर नहीं बनना है। टीचर ने जो पढ़ाया है उसमें से भी कोई चीज़ टफ लग रही है तो थोड़ा सा आगे पीछे कर दो, कोई ज़रूरी नहीं है कि सब कुछ लिखना ही है, ठीक है ना। मेन चीज़ जो लिखने वाली आती है, ये इंट्रो वाले पार्ट में कोई ज़रूरी नहीं है। ये वाला पार्ट कौन सा होता है, इंट्रो वाला होता है, है ना। इसमें ज़रूरी नहीं है कि सब लिखो, बट आगे जो आएगा उसमें तो लिखना पड़ेगा। जैसे कि केमिकल, जैसे वहाँ पे स्टार लगा हुआ है, अब इसका नाम देना पड़ेगा। अब देखो ये जो था इसका, अब यहाँ आ जाओ, अगर ये नेमिंग समझ में आई होगी, ये तो अपने कोर्स में नहीं थी, तो ये नेमिंग इजीली कर ले जाओगे, है ना। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? ओके, आओ देखते हैं इसको हम लोग। आ, ओके, अब यहाँ पर क्या हमारे पास one two and three oxazine two nitro, तो यहाँ लगा देते हैं one two three four five six, okay. और वन टू, टू पे क्या हो गया, नाइट्रो, ये रहा टू पे नाइट्रो, थ्री फोर फाइव सिक्स, सिक्स पर क्या लगा हुआ है, ये देखो अभी गौर से देखेंगे तो ये आ गया ग्रुप एक, ये वाला ग्रुप, ठीक है, फिर एक ये वाला ग्रुप है। सिक्स के कार्बन के वन टू थ्री एंड फोर, ठीक है ना, एक ये है, फोर पे क्या लगा हुआ है, ट्राइफ्लोरो मिथॉक्सी, वही वाला ग्रुप आ गया ये, ट्राइफ्लोरो मिथॉक्सी फिनाइल, ये ग्रुप क्या है, फिनाइल, और ये क्या है, मिथॉक्सी। तो ग्रुप तोड़ते चलेंगे हम लोग, फिनाइल मिथॉक्सी, फिर क्या कह रहा है, सिक्स सेवन डाईहाइड्रो, यानी कि यहाँ पे अनसेचुरेशन था, वहाँ पे हाइड्रोजन लग गया है, फाइव पे भी एच हाइड्रोजन लग गया है, imidazole, imidazole two one B, two one, और जो बीच की बॉन्डिंग आ जाएगी वो बी हो जाएगा, और one three one and three oxazine. जो यहाँ पर एक चीज दे रखी है इमिडाजो और ऑक्साजीन, ठीक है ना, ये बात को समझना होगा बच्चों। इसमें जो ये वाली रिंग है इतनी, ठीक है ना, ये रिप्रेजेंट कर रही है इमिडाजोल डेरिवेटिव को, और ये जो रिंग है ये दोनों रिंग फ्यूज हो गई हैं, ये रिप्रेजेंट कर रही है ऑक्साजाइन को, ठीक है ना। तो ये रिंग है। अच्छा, इसमें ओ और एन वन टू और थ्री पे लगे हुए, मतलब वन टू थ्री है, तो इसीलिए वन थ्री ऑक्साजाइन है ये। ये बात समझ में आ रही है, क्लियर है?
ठीक है ना। तो इसलिए ये है ऑक्साजाइन और ये है इधर इमिडाजोल, सॉरी ये है इमिडाजो जो आगे वाला है और ये ऑक्साजाइन ओ बाद में आ रहा है, तो ये ऑक्साजाइन आ गया है। ये दो रिंग क्या हो गई हैं, फ्यूज हो गई हैं। रिंग को बारीकी से एक एक रिंग को पढ़ेंगे हम लोग, उनका फ्यूजन भी समझेंगे, कहाँ समझ में आएगा ये सारी बातें आईयूपीएसी में आएगी, ठीक है ना, क्लियर है, ओके। आगे आते हैं, हम्म, चलो आगे आते हैं। Use, it is an antibiotic used for the treatment of multi drug resistant, ठीक है ना, वही आ गया ट्यूबरक्लोसिस है, मल्टी ड्रग में काम आता है। स्टेबिलिटी स्टोरेज इसका सेम है, फॉर्मुलेशन इसकी टैबलेट है और ब्रांड नेम क्या है, डॉफप्रेला है, ठीक है। तो ये हमारे पास हमारे क्या होते हैं, ड्रग्स खत्म हो जाते हैं। टोटल आठ ड्रग्स जो हमने यहाँ पढ़ लिए एंटी ट्यूबर एंटी ट्यूबरकुलर टीबी के बारे में, ठीक है। जवान लड़खड़ाने लगी है, ठीक है, रात थोड़ी ज़्यादा हो गई है, आंखों में नींद भरी है, तो जुबान थोड़ी सी लड़खड़ा जाती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट तुम लोगों को पता है ना क्या करना है। फिर कह रहा हूँ जो तुम्हारे पास स्टार वाले क्या हैं, स्टार वाले ड्रग्स हैं, उन्हीं के नाम और आईयूपीएसी तुम लोग अभी लेके चलो, बाद बाकी को अभी छोड़ दो, ठीक है ना। मैं जब आईयूपीएसी कराऊंगा तब वहां पे सारी चीज़ों को क्या कर दूंगा, कवर अप कर दूंगा। क्लियर है? तो क्या करना है, पढ़ाई करनी है, पढ़ाई करनी है और पढ़ाई करनी है। All the best.